नमस्कार, मैं एडवोकेट प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel RC LLB में।
साथियों, कानूनी प्रक्रिया या आपराधिक मुकदमे की दृष्टि से वारंट एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कि न्यायिक प्रक्रिया से संबंधित है। आज इसी टॉपिक की बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और इसके साथ ही बी डब्ल्यू या NBW क्या होता है इसे भी बहुत सरल तरीके से समझने वाले हैं। साथियों, वारंट वह बाध्यकारी मेजर है जिसे कोर्ट यानी न्यायालय द्वारा जारी किया जाता है। अभियुक्त या कोई भी गवाह जिसे कोर्ट में पेश होने के लिए जारी किया जाता है। आमतौर पर जब कोर्ट द्वारा कोई वारंट किसी व्यक्ति के विरुद्ध जारी होता है या इसकी सूचना या वारंट उस व्यक्ति के पास पहुंचता है तो वह व्यक्ति डर सा जाता है कि अब तो वह पुलिस द्वारा पकड़कर जेल चला जाएगा या कुल मिलाकर उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ऐसी घबराहट उसके मन में होने लगती है। साथियों, वारंट का मतलब गिरफ्तार होना नहीं होता है। आइए इसलिए वारंट को और उसके प्रकारों को समझ लेते हैं, जिसमें आप वारंट आने पर उसे समझकर उसे रद्द या निरस्त करा सकते हैं। इसके साथ ही वारंट को और उसके प्रकार को समझते हैं। देखिए दोस्तों, वारंट जारी करने का प्रावधान या शक्तियां जो हैं वह कोर्ट के पास होती हैं, यानी कि वारंट कोर्ट द्वारा जारी किए जाते हैं और इसका प्रावधान सीआरपीसी के सेक्शन 70 से लेकर इक्यासी में दिया गया है। साथियों, जब वारंट आता है तो व्यक्ति उसका अर्थ निकालते हैं, गिरफ्तारी होनी होगी। देखिए, ऐसा नहीं है कि सभी वारंटों में पुलिस आपको गिरफ्तार करे या गिरफ्तार कर सकती है। देखिए साथियों, वारंट दो प्रकार के होते हैं। पहला वी डब्ल्यू जिसे फुल वैल्यूएबल वारंट और दूसरा NBW जिसे नॉन वैल्यूएबल वारंट कहा जाता है। साथियों, NBW और वी डब्ल्यू में बहुत अंतर है। जैसे कि बी डब्ल्यू का वारंट लेकर जब कोई पुलिसकर्मी आपके घर आता है तो वह बी डब्ल्यू की कॉपी आपको देगा और आपको सूचना देगा कि इस प्रकार के विवाद में इस इस तारीख पर आपको कोर्ट में पेश होना है, इसलिए आपके विरुद्ध बी डब्ल्यू की प्रक्रिया के तहत यह वारंट भेजा गया है। साथियों, बी डब्ल्यू की कार्रवाई जो है वह NBW से पूर्व की जाती है। इसमें आपको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता क्योंकि यह जमानती वारंट होता है। साथियों, वही NBW जिसे गिरफ्तारी वारंट कहा जाता है, इस प्रकार का वारंट यदि आपके विरुद्ध जारी किया जाता है तो इसमें पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जा सकता है। यदि इसके अतिरिक्त कोई साक्षी यानी कि गवाही के लिए हो तो उसमें आप कोर्ट जाकर गवाही दे सकते हैं और गवाही नहीं देना चाहते हैं तो लिखित रूप से मना भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आज हम सभी ने वारंट और बी डब्ल्यू और NBW के बारे में विस्तार से समझा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।